यहाँ पर लगभग मैंने 20 से 25 ट्रांजेक्शन किए हैं और सभी ट्रांजेक्शन जैसा कि अभी आप देख रहे हैं दो दो हज़ार रुपये के हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जिसको लेके हर रोज़ मेरे पास एक ना एक कमेंट ज़रूर आता है। जिस टॉपिक के बारे में आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं वो है हमारे RuPay Credit Card से रिलेटेड। जैसा कि अभी आप मेरे पास देख रहे हैं, मेरे पास यहाँ पर पाँच RuPay Credit Card हैं और अगर आपके पास भी कोई भी अगर RuPay Credit Card है तो अक्सर मुझसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि हम अपने RuPay Credit Card से दो दो हज़ार रुपये करके एक दिन के अंदर, एक महीने के अंदर कितने रुपए ट्रांसफ़र कर सकते हैं पर्सनल यूज़ के लिए। और साथ में मुझसे ये भी पूछा जाता है कि अगर हम दो दो हज़ार रुपये करके ट्रांसफ़र करते हैं अपने पर्सनल अकाउंट के अंदर, यानी कि सेविंग अकाउंट के अंदर अपने RuPay Credit Card से, तो हमें कितना चार्ज देना होगा। तो गाइस जैसा कि अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, यहाँ पर लगभग मैंने 20 से 25 ट्रांजेक्शन किए हैं और सभी ट्रांजेक्शन जैसा कि अभी आप देख रहे हैं दो दो हज़ार रुपये के हैं। एंड चलिए दोस्तों फाइनली बात करते हैं कि आखिरकार हम दो दो हज़ार रुपये करके कितने रुपए ट्रांसफर कर सकते हैं अपने RuPay Credit Card से। एंड गाइस जैसा कि अभी आप देख रहे हैं, यहाँ पर जो ये ट्रांजेक्शन मैं आपको दिखा रहा हूँ अपने, इसके अंदर काफ़ी ट्रांजेक्शन ऐसे हैं जो कि फेल हो चुके हैं। एंड चलिए मैं किसी एक ट्रांजेक्शन को आपको दिखाता हूँ क्लिक करके। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं, ये भी मैंने RuPay Credit Card से किया है और जितने भी आप ट्रांजेक्शन देख रहे हैं ये सारे के सारे मैंने RuPay Credit Card से ही किए हैं। एंड जैसा कि मैंने आपको दिखाया कि मेरे पास फिलहाल यहाँ पर लगभग पाँच RuPay Credit Card है, तो मैंने इन सभी पाँच RuPay Credit Card के साथ अलग अलग एक्सपेरिमेंट किया और उसी के बेस पर अब मैं आपको बताता हूँ कि आखिरकार आप अपने RuPay Credit Card से कितने रुपये ट्रांसफ़र कर सकते हैं दो दो हज़ार रुपये करके। तो गाइज मैंने एक दिन अपने सभी पाँचों RuPay Credit Card से ट्रांजेक्शन किए दो दो हज़ार रुपये करके, और ये जो ट्रांजेक्शन मैंने किए हैं ये क्रेडिट एप्लीकेशन से किए हैं। आप किसी भी एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं, डजेंट मैटर कि आप कौन सी एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं, सभी एप्लीकेशन के ऊपर सेम रूल्स फॉलो होते हैं। तो जब मैंने अपने क्रेडिट कार्ड से दो दो हज़ार रुपये करके ट्रांजेक्शन करना स्टार्ट किया तो मैंने अपने एक क्रेडिट कार्ड से तीन ट्रांजेक्शन किए और जब मैंने चौथा ट्रांजेक्शन किया तो वो फेल हो गया। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, यहाँ काफ़ी ट्रांजेक्शन ऐसे हैं जो फेल हो चुके हैं। एंड उसके बाद मैंने अपने सेकंड RuPay Credit Card से ट्रांजेक्शन किए तो उससे भी तीन ट्रांजेक्शन हुए, और उसके बाद मैंने जब थर्ड क्रेडिट कार्ड से ट्रांजेक्शन किए तो उससे भी तीन ही ट्रांजेक्शन हुए। कुल मिला के तीन तीन ट्रांजेक्शन हो रहे थे एक दिन के अंदर दो दो हज़ार रुपये करके। कुल मिला के एक क्रेडिट कार्ड से मैंने एक दिन के अंदर छः हज़ार रुपये निकाले। लेकिन मेरे पास एक क्रेडिट कार्ड ऐसा भी है जिससे केवल दो ट्रांजेक्शन हुए, कुल मिलाकर चार हज़ार रुपये निकले। तो यहाँ ओवरऑल अगर देखा जाए तो मैंने एक क्रेडिट कार्ड से एक दिन के अंदर तीन तीन ट्रांजेक्शन किए दो दो हज़ार रुपये करके, और जब मैंने चौथा ट्रांजेक्शन करने की कोशिश की तो वो फेल हो गया। तो ये था मेरा एक दिन का एक्सपीरियंस। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पर सेकेंड डे फिर से अपने क्रेडिट कार्ड से दो दो हज़ार रुपये करके ट्रांसफ़र करने की कोशिश की अमाउंट को। तो जब मैंने फिर से अपने RuPay Credit Card से दो दो हज़ार रुपये करके ट्रांसफ़र करने की कोशिश की अमाउंट, तो मेरे एक क्रेडिट कार्ड से अगले दिन केवल एक ट्रांजेक्शन हुआ। कुल मिला के मैंने अपने एक क्रेडिट कार्ड से केवल दो हज़ार रुपये ही निकाले। और जब मैंने सेकंड ट्रांजेक्शन करने की कोशिश की तब ट्रांजैक्शन नहीं हुआ और वो फेल हो गया। ठीक इसी तरीके से जब मैंने अपने बाकी क्रेडिट कार्ड से ट्रांजैक्शन करने की कोशिश की तो केवल एक एक ट्रांजैक्शन हुआ अगले दिन, एंड उसके बाद बाकी के जो ट्रांजैक्शन थे वो फेल होते रहे लगातार। एंड उसके बाद मैंने दो से तीन दिन का गैप लिया और मैंने फिर से अपने क्रेडिट कार्ड से ट्रांजैक्शन करने की कोशिश की। तो दोस्तों जब मैंने नेक्स्ट टाइम अपने क्रेडिट कार्ड से दो दो हज़ार रुपये करके ट्रांजैक्शन किए तो आप यकीन नहीं मानेंगे, मेरे एक ही क्रेडिट कार्ड से मैंने जो ट्रांजैक्शन किया था वो केवल अपने एक क्रेडिट कार्ड से किया था और लगभग पाँच बार ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल रहा। कुल मिला के दो दो हज़ार रुपये करके मैंने पाँच बार ट्रांजैक्शन किए और छठे बार ट्रांजैक्शन नहीं हुआ। और उसके बाद मैंने अपने सेकंड क्रेडिट कार्ड से ट्रांजैक्शन करने की कोशिश की तो लगभग आठ से नौ ट्रांजैक्शन मैंने बहुत ही ईजिली कर लिए। एंड उसके बाद मैंने अपने एक और क्रेडिट कार्ड से ट्रांजैक्शन करने की कोशिश की तो उससे भी उस दिन काफ़ी अच्छे खासे ट्रांजैक्शन हो चुके थे। तो यहाँ कुल मिला के जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है वो ये है कि आप अपने RuPay Credit Card से अगर दो दो हज़ार रुपये करके अपने सेविंग अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं अमाउंट को, तो भाई इसकी कोई भी फिक्स लिमिट नहीं है। हर एक बंदे के लिए, हर एक क्रेडिट कार्ड के लिए अलग अलग सिचुएशन पे अलग अलग कहानी है और इसके पीछे की ये सिचुएशन क्या है और इसके पीछे का रीज़न क्या है इसके बारे में मुझे भी नहीं पता। एंड इस बात का डिस्कशन मैंने बैंक वालों से भी किया तो बैंक वालों ने भी कोई ख़ास आंसर नहीं दिया। उन्होंने सीधे बोला कि ये कोई टेक्निकल एरर हो सकता है तो इसकी वजह से आपके ट्रांजैक्शन फेल हो रहे हैं। और सो मेरा एक दोस्त है, उसने भी ट्रांजैक्शन किया अपने RuPay Credit Card से, तो उसने एक दिन के अंदर एक ही क्रेडिट कार्ड से पंद्रह ट्रांजैक्शन किए थे, कुल मिलाकर तीस हज़ार रुपये निकाले उसने एक दिन। एंड सो मेरे एक और सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया कमेंट करके और उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने तेरह ट्रांजैक्शन किए थे एक क्रेडिट कार्ड से एक दिन के अंदर, कुल मिलाकर छब्बीस हज़ार रुपये निकाले। तो दोस्तों फाइनली यहाँ कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास RuPay Credit Card है और अगर आप दो दो हज़ार रुपये करके ट्रांजेक्शन करना चाहते हैं तो इसके बारे में कोई भी फिक्स लिमिट नहीं है कि आप कितने ट्रांजेक्शन कर सकते हैं एक दिन के अंदर। एक दिन के अंदर हो, तीस दिन के अंदर हो, एक महीने, मतलब जो भी यार ट्रांजेक्शन आप करना चाहते हैं आप करके देख लीजिए। अगर ट्रांजेक्शन ज़्यादा हो जाए तो अच्छी बात, अगर ट्रांजेक्शन फेल हो रहा है तो इसमें आप और हम कुछ नहीं कर सकते, आपको फिर से ट्राई करना होगा नेक्स्ट डे या फिर दो से तीन दिन का गैप लेकर ट्रांजेक्शन करना होगा, तो मे बी हो सकता है कि आपके ट्रांजेक्शन ज़्यादा हो जाएं। एंड चलिए अब फाइनली बात करते हैं Charges के बारे में। तो गाइज यहाँ काफ़ी लोगों का डाउट है कि चार्ज कितना लगता है अगर हम अपने RuPay Credit Card से दो दो हज़ार रुपये करके ट्रांजेक्शन करते हैं। तो दोस्तों वैसे तो मैं आपको इसका आंसर ऑलरेडी काफ़ी वीडियो के अंदर दे चुका हूँ, लेकिन मैं आपको फिर से स्पेशली बता दूँ कि अगर आप अपने RuPay Credit Card से दो दो हज़ार रुपये करके ट्रांजेक्शन करते हैं, किसी को पेमेंट सेंड करते हैं, तो आपको एक रुपये का भी चार्ज नहीं लगता है। लेकिन अगर आप दो हज़ार रुपये से ऊपर का ट्रांजेक्शन करते हैं तब भी आपको एक रुपये का चार्ज नहीं देना हो रहा है। मान लेते हैं कि अगर आपने एक लाख रुपए का भी अगर ट्रांजेक्शन कर लिया अपने क्रेडिट कार्ड से, तब भी आपको एक रुपया नहीं देना होगा। ये जो चार्ज लगता है ये मर्चेंट को लगता है, आपको एक रुपये का भी चार्ज नहीं देना होता है क्रेडिट कार्ड के ट्रांजैक्शन के ऊपर। तो मुझे उम्मीद है कि अब आपके जो ये दो क्वेश्चन थे जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे, मैंने आपको प्रूफ के साथ दिखाया कि मैंने कितने ट्रांजेक्शन किए और आप कितने ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। मैंने इसका क्लियरली आज आपको आंसर दे दिया।